तो फाइनली merit list का इंतजार कर रहे छात्रों का इंतजार समाप्त होने जा रहा है। जी हां दोस्तों, bihar university muzaffarpur में जो भी छात्र BA BSc BCom part one session 2021 से 24 में एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन किए था, उनका इंतजार समाप्त होने जा रहा है और कल उनका प्रथम merit list जारी होने जा रहा है, जिसके अनुसार आपका कॉलेज में एडमिशन होगा। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरह से आपको merit list को चेक करना है और साथ ही साथ दोस्तों कौन-कौन से छात्रों का इस merit list में नाम आने वाला है। तो किस प्रकार से merit list चेक करना है, merit list में नाम आने के बाद किस तरह से कॉलेज में एडमिशन होगा, आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर से देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के पास में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग चैनल को। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, एडमिशन के लिए विश्वविद्यालय भेजेगा छात्रों को ईमेल व टेक्स्ट मैसेज, यानी कि आप लोग ऑनलाइन आवेदन करते समय जो भी आप ईमेल आईडी दिए हैं और या आप लोग मोबाइल नंबर दिए हैं, उस मोबाइल नंबर पर आपको मैसेज भेजा जाएगा, ईमेल आईडी पर भी आपको मैसेज भेजा जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर में दिया गया है कि स्नातक 2021 से 24 के लिए 9 को जारी होगी पहली मेधा सूची, यानी कि आपका सेशन 2021 से 24, यानी कि जो भी छात्र ऑनलाइन आवेदन किए हैं न्यू एडमिशन के लिए बीए में, बीए बीएससी बीकॉम में, तो उनका 9 को, यानी कि आज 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 हो चुका है 8 सितंबर और कल है आपका 9 सितंबर, तो कल आपका जारी कर दिया जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में जान लेते हैं क्या क्या आपको यहाँ पर बताया गया है। तो आप लोगों को देखिए यहाँ पर दिया गया है कि बीआरए बिहार विश्वविद्यालय में स्नातक सत्र 2021-24 में एडमिशन के लिए पहली merit list में शामिल छात्र छात्राओं को विश्वविद्यालय की ओर से ईमेल व टेक्स्ट मैसेज भेजा जाएगा, यानी कि जिनका भी First merit list में नाम आएगा उनको ईमेल और मोबाइल नंबर पर मैसेज और टेक्स्ट मैसेज भेजा जाएगा। 9 सितंबर को merit list जारी होनी है, इसके लिए विश्वविद्यालय तैयारी शुरू कर दी है। आप लोग यहाँ पर merit list भी हम चेक करके कैसे आपको हम बताएंगे आपको कि किस प्रकार से merit list को चेक करना है, तो वीडियो को अंत तक जरूर से देखिएगा। तो थोड़ा इसके बारे में जानकारी ले लेते हैं, उसके बाद हम आपको चलेंगे लेकर वेबसाइट पर। उसके बाद देखिए इसके लिए व्यवसाय विश्वविद्यालय ने तैयारी शुरू कर दिया और अधिकारियों का कहना है कि विश्वविद्यालय की ओर से वेबसाइट पर merit list अपलोड कर दी जाएगी। साथ ही सभी कॉलेजों का आवंटित छात्र छात्राओं का अलग से लिस्ट भेजी जाएगी ताकि एडमिशन लेने में किसी भी तरह का आपकी परेशानी न हो। और बिहार विश्वविद्यालय की ओर से अंगीभूत एवं संबद्ध कॉलेजों में अगले हफ्ते में स्नातक एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो गई, यानी कि 9 सितंबर को पहली merit list जारी की जाएगी और सत्र 2021-24 के लिए दो इवनिंग सहित चौरानवे कॉलेजों में आपका एडमिशन होना है। ये कॉलेज मुजफ्फरपुर के साथ ही Vaishali district, Sheohar district, Sitamarhi district, Motihari district व बेतिया जिले में है। विश्वविद्यालय की ओर से कुल आपका सीट है जो कि एक पॉइंट तिरपन लाख तय की गई है, जबकि कुल आवेदन आए हैं एक पॉइंट तैंतालीस लाख, यानी कि आपका सीट से यहाँ पर बहुत ही कम आवेदन आए हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कुल सीट से कम आवेदन होने के कारण कई के कॉलेजों में सीट खाली होने की संभावना है। अब चलिए हम आपको बता देते हैं कि किस तरह से आपको कल merit list जारी किया जाएगा, तो कैसे आपको चेक करना है। सबसे पहले तो दोस्तों merit list को चेक करने के लिए आपको आ जाना ये वाले वेबसाइट पर। देखिए नौकरी टाइम डॉट कॉम, इस वेबसाइट का लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। वहां से डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे और इस वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों आपको पूरा डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा कि किस तरह से आपका कॉलेज में एडमिशन होगा और किस तरह से merit list को चेक करना है। सारा जानकारी आपको यहाँ पर दिया गया है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, तो आपको नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर एक आपका इंपॉर्टेंट लिंक मिल जाएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आपको देखिए दिया गया है कि आपको अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए तो आपका खत्म हो चुका है। आप सबसे फर्स्ट में ऊपर आप लोग देख सकते हैं डाउनलोड First merit list, इसी लिंक पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर सबसे ऊपर में क्लिक कर देते हैं क्लिक here पर। क्लिक here पर करने के बाद दोस्तों आपको ये रिडायरेक्ट कर देगा, आपका जो यूनिवर्सिटी का वेबसाइट है वहाँ पर आपको रिडायरेक्ट कर देगा। उसके बाद दोस्तों देखिए आपको यहाँ पर आ जाने के बाद देखिए यहाँ पर ये न्यू वेबसाइट पर आपको लॉन्च किया जाएगा, यानी कि merit list जारी किया जाएगा। तो न्यू वेबसाइट पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये BRABU का न्यू वेबसाइट ओपन हो जाएगा और इस तरह से ओपन होगा। और यहाँ पर आने के बाद देखिए दोस्तों आपको क्विक लिंक्स आपका जो दिया गया है यहाँ पर देख सकते हैं, यहीं पर आपको merit list जारी किया जाएगा। और ये merit list जो भी यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट में आपको कॉलेज आते हैं, merit list डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको जारी किए जाएंगे, सब्जेक्ट वाइज जारी किए जाएंगे। यानी कि जो भी ऑनर्स आप सिलेक्ट किए हैं ऑनर्स का आपको पूरा यहाँ पर डिटेल आ जाएगा। जो जो ऑनर्स आप लोग लिए हैं उसका merit list वहाँ पर आपका नाम आ जाएगा। और जो भी ऑनर्स है आपका उस merit list में उस ऑनर्स पर आप लोग क्लिक कीजिएगा तो आपका वहाँ पर merit list आपका शो हो जाएगा। कल जैसे ही दोस्तों आपका merit list जारी किया जाता है तो हम आपको सबसे पहले आपको प्रॉपर एक वीडियो बना देंगे कि किस तरह से merit list देखना है और कैसे आपको कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट का merit list चेक करना है, कौन से ऑनर्स का सब कैसे चेक करना है और उसके बाद merit list में नाम आने के बाद आपको कैसे कॉलेज में एडमिशन लेना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, कितना पैसा लगेगा, ये सारा जानकारी आपको हम प्रॉपर वीडियो में कल प्रोवाइड करा देंगे। तो इसलिए आप लोग इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक भी दे दिए हैं, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो जाइए। जैसे ही कोई अपडेट आएगा तो टेलीग्राम पर सबसे पहले हम आपको अपडेट कर देंगे। तो उम्मीद है कि आप लोग सारा कुछ समझ गए। तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इस तरह का वीडियो देखने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल के बेल घंटी को दबा लें।